हेलो एवरिवन मैं नीरा शर्मा आप सभी का जॉब जंक्सर में स्वागत करता हूं आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं HP PST में वेकंसी के बारे में जिसमें आपको पता चलेगा पोस्स का नाम, क्वालिफिकेशन, एज लिमिट, सेलेक्शन प्रोसेस और सेलरी के बारे तो चलिए बात करते हैं, PST में हैं वेकंसी के बारे में, तो जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, यह वेकंसी आया हुआ है हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमिशन के द्वारा, और अगर हम देखें, इसमें जो पोस्स का नाम अगर आपको दिखना होग तो वो है Section Officer, और यह आया हुआ है Accounts and Finance Department में, और इसमें Qualification अगर हम देखें, तो Bachelor Degree है, यानि कि आपने किसी भी स्ट्रीम से अगर आपने Graduation किया हुआ है, तो आप इसमें Apply कर सकते हैं, Minimum Age Limit इसमें रखा गया 18 years, और Maximum Age Limit जो है, वो है 45 years, इसमें ध्यान दिजेगा, इ जो अलग-अलग category को belong करने वाले candidates हैं, उनको भी इसमें include कर दिया गया है, अब बात करते हैं कि आप इसमें Apply कैसे करेंगे, तो Apply करने का तरीका, Online Mode है, जिसका Link आपको इसको Official Website के साथ साथ हमारे description box और comment area पर भी मिल जाएगा, अब यहां पर से आपका selection process start होता है, तो selection process पहला है exam और दूसरा है interview, exam और interview के base पर आपका selection इस post पर हो जाएगा, और select होने के बाद जब को salary provide की जाएगी, वो कुछ इस तरीके से होगी, वो होगी 10,302,34,800 प्लस GP 5000 यह आपका pay scale होगा, और इस base पर आपको salary provide किया जाएगा, जो कि यह काफी अच्छा कासा आपके प जो भी यहां की जो government है, इसका मतलब हिमांचल प्रदेश जो government है, वो जो भी चीज़े अपने employees को provide करती, वो सारी सुविधाएं भी आपको provide होने वाली है, तो बिलकुल देखिए इसे, अगर आप इस post के लिए eligible हैं तो इसे miss मत कीजिए, जरूर apply कीजिए, और ऐसे informative videos को प